जय श्री कृष्णा, राधे राधे। वैशाख मास की कथाओं में आज मैं आपको सुनाऊंगी ऋषि दुर्वासा और उनके दो शिष्य सत्यनिष्ठ व तपोनिष्ठ की कथा। आइए शुरू करते हैं। एक बार प्रेम पूर्वक बोलिए श्री हरि विष्णु भगवान की जय। प्राचीन काल में गोदावरी नदी के तट पर शुभ ब्रह्मेश्वर क्षेत्र में दुर्वासा ऋषि के दो शिष्य परमहंस और ब्रह्म की भक्ति में लीन रहने वाले थे। उनको किसी भी पदार्थ की अभिलाषा नहीं थी। वे दोनों सर्वदा ही उपनिषद विद्या में तत्पर रहते थे। दोनों बड़े पुण्यात्मा और गुहा में विश्वास करते थे और भिक्षा मांगा हुआ भोजन ही स्वयं ग्रहण करते। तीनों ही जगत में वे दोनों सत्यनिष्ठ और तपोनिष्ठ के नाम से प्रसिद्ध थे। उन दोनों में से जो सत्यनिष्ठ था वह सदा ही भगवान विष्णु की कथा में लीन रहता। श्रोतागण तथा व्याख्यान देने वालों के अभाव में वह मुनीश्वर स्वयं ही कथाओं को दूसरों से सुनाता। यदि कोई श्रोता रहता तो वह दिन और रात उसको व्याख्यान देता रहता। यदि कहीं पर कोई शुभ पुण्यवती विष्णु भगवान की कथा कहता तो वह सब काम छोड़कर वहां पर जाता और वहां पर विष्णु भगवान की कथाओं का श्रवण करता। वह बड़े दूर वाले तीर्थ तथा देवताओं के मंदिरों को छोड़कर तथा विरोधियों के लिए वह सदा ही कथाओं को सुनता और कहता। बिना कथा के वह न ही अन्न ग्रहण करता और न ही जल ग्रहण करता। यदि वह कभी रोग से ग्रस्त हो जाता तो वह वक्ता अपने घर पर ही कथाओं को कहता, कुएं पर स्नान करता और फिर कथा सुनता और कथा के अंत में अपने कृत्य करता, क्योंकि कथा सुनने से मनुष्य जन्म के बंधन में नहीं बनता है। विष्णु भगवान में उसकी सच्ची श्रद्धा हो जाती है और उसके सभी दुख दूर होते हैं। विष्णु भगवान में उसका प्रेम बढ़ता है और साधुओं में मित्रता उत्पन्न होती है। हृदय में निरंजन निर्गुण ब्रह्म शीघ्र ही हृदय में आ जाते हैं। ज्ञानहीन पुरुष के कर्म निश्चय ही विफल हो जाते हैं और अनेक बार किए हुए कर्म वैसे ही निसफल हो जाते हैं जैसे कि अंधे को दर्पण देना। दुखी मन से जो भी कर्म करते हैं वह भी सच्ची शुद्धि के लिए होता है और सच्ची शुद्धि से सुनने में प्रवेश होता है और सुनने पर ज्ञान प्राप्त होता है और ज्ञान उत्पन्न होता है और सुने हुए वाक्यों पर विचार करके और अनेक बार श्रवण करते हैं, वे मनुष्य अवश्य ही विष्णु भगवान में भक्ति को बढ़ाते हैं। जहाँ पर विष्णु भगवान की कथा नहीं होती है और जहाँ पर साधु लोग नहीं जाते हैं, वह यदि साक्षात गंगा जी का तट हो तो भी उसे अवश्य ही त्याग देना चाहिए। जिस देश में तुलसी नहीं हो तथा विष्णु भगवान के सुंदर मंदिर नहीं हो और जहाँ पर विष्णु भगवान को याद नहीं किया जाता हो, वहाँ पर मरने से अंधकार प्राप्त होता है।
जिस गांव में विष्णु भगवान का मंदिर नहीं हो और काले मृग नहीं हो, जहाँ पर विष्णु भगवान की कथा कही या सुनी नहीं जाती है और जहाँ पर साधु लोग नहीं ठहरते हो, वहाँ मरने से मनुष्य को कुत्ते की योनि प्राप्त होती है। वह मुनि उपनिषद विद्या पर विचार करके ऐसा निश्चय करके सदा ही विष्णु भगवान की कथाओं में लीन रहता तथा वह हमेशा ही मन ही मन विष्णु भगवान का स्मरण किया करता। वह कथा सुनने से बड़ी और कोई बात नहीं मानता था। वहीं दूसरा शिष्य जिसका नाम तपोनिष्ठ था, उसकी श्रद्धा बुरे कर्मों में थी। वह न तो स्वयं कथा सुनता और न ही कभी कथा कहता था। जब कथा बांची जा रही होती तब वह कहता कि मैं तीर्थ स्नान के लिए जा रहा हूँ, और जब तीर्थों में जाता और वहाँ पर कथा होती तो वहाँ भी वो अपने मन की चंचलता के कारण कथा नहीं सुनता। यदि सुनता भी तो उस पर पूरा ध्यान नहीं लगाता। कोई भी सुनने वाले या फिर कहने वाले उसके पास नहीं जाते थे। कार्य करने के लिए भी लोग उसका साथ छोड़ देते थे। उस दुर्बुद्धि का समय इसी तरह बीतता था। भगवान की कथा से उसकी जीभ तथा उसके कानों ने कभी भी पुण्य प्राप्त नहीं किया। फिर जब उसकी मृत्यु हुई तो मृत्यु के पश्चात वह समी के वृक्ष के ऊपर छिन्नकर्ण नाम का बलवान पिशाच हुआ। वह आश्रय और आहार से रहित था, उसके कंठ और तालु सूखे थे। इस प्रकार से दुखी रहकर उसके दिव्य दस हजार वर्ष व्यतीत हो गए। वह बिना आहार के और अत्यधिक ही दुखी रहता था। उसने अपने तारण करने वाले को देखा ही नहीं था। वह अपने किए हुए पर चिंता करता और अति उन्मत्त के समान भूख के मारे घूमते हुए उसकी मूढ़ बुद्धि ने मोक्ष प्राप्त नहीं किया। उस अकृत्यात्मा के शरीर पर वायु अग्नि के समान स्पर्श करती थी। फल और पुष्प उसको काल की अग्नि के समान ही जान पड़ते थे। साथ ही जो भी वस्तु उसे दिखाई देती वह उसे विष के समान जान पड़ती। ऐसी स्थिति में उस निर्जन वन में इस कुकर्मी को कहीं भी सुख प्राप्त नहीं हुआ। कथा से रहित तथा साधुओं के त्याग किए हुए इस क्षेत्र में जहाँ पर वह रहता था, उस पैठीनसी नाम नगरी में एक साधु जिसका नाम सत्यनिष्ठ था, वे पधारे। मार्ग में जाते हुए और अत्यधिक पीड़ित इस छिन्नकर्ण को उस साधु ने देखा। रोते हुए और भूख से पीड़ित और स्वयं के शरीर को ही खाते हुए देखकर मुनि ने उनसे कहा कि तुम कौन हो, भय मत करो। जिस कारण से भी तुम्हारी यह दशा हुई है मुझे वह बताओ, मैं अवश्य ही तुम्हारा उद्धार करूंगा।
मुनि के इस प्रकार से आश्वासन देने पर अत्यधिक ही व्याकुल होकर छिन्नकर्ण ने कहा कि हे प्रभु, मैं दुर्वासा ऋषि का शिष्य हूँ और मेरा नाम तपोनिष्ठ था। ब्रह्मेश्वर क्षेत्र में रहने वाला मैं अपने कर्मों में श्रद्धा रखकर दुराचारी था। हे मुनि, कर्मों के लोप के भय से मैंने मूर्खता और दुर्बुद्धि से कभी भी साधुओं से बाँची हुई कथाएं नहीं सुनी, ना ही कभी किसी दूसरे को कथा सुनाई और विष्णु भगवान की कथाओं का मैंने कभी भी आदर सत्कार नहीं किया और अकर्म को हटाने वाली कथाओं को कभी भी श्रोतागणों को नहीं सुनाया। इसी कर्म के परिणाम में मैंने आज बड़ी ही दुर्गति पाई है। दुख से व्याकुल मैं छिन्नकर्ण नाम का पिशाच हुआ हूँ और मुझे इस दुख से बाहर निकालने वाला कोई भी दिखाई नहीं पड़ता है। हे प्रभु, आप मुझको दिखे हैं, आपको देखने से मैं पाप रहित हो गया हूँ। आज आप मुझ पर दया करें। आप देवता, गुरु तथा साधु लोग हैं, मुझ पर प्रसन्न हुए हैं। आपके दर्शन मात्र से ही हरि भगवान मुझ पर प्रसन्न जान पड़ते हैं। मेरी रक्षा कीजिए, मेरी रक्षा कीजिए। इस प्रकार से रोता हुआ वह पिशाच सत्यनिष्ठ के चरणों पर गिर पड़ा। तब महात्मा सत्यनिष्ठ ने उसे उठने के लिए कहा और महात्मा सत्यनिष्ठ ने अपने कमंडल से जल निकाला और वह जल उस पर छिड़क दिया और उसको उत्तम पुण्य दान दिया तथा वैशाख मास के महात्म्य सुनने से मुहूर्त भर में जो पुण्य उत्पन्न हुआ था वह पुण्य उसको अर्पित किया। उस पुण्य के प्रभाव से उसके संपूर्ण पाप तत्काल ही नष्ट हो गए। वह पिशाच का शरीर छोड़कर दिव्य शरीरधारी हो गया और उसने महामुनि को प्रणाम किया और फिर स्वयं विमान पर चढ़ गया। आमंत्रण करके तथा मुनि की परिक्रमा करके वह स्वयं विष्णुलोक की ओर चला। तब सत्यनिष्ठ नाम का बुद्धिमान ऋषि पैठीनसी नगरी में गया और बारंबार महात्म्य सुनने के बारे में सोचने लगा। हे भक्तगणों, जहाँ पर भी शुभ फल देने वाली और पुण्य करने वाली भगवान की दिव्य कथा होती है, सभी तीर्थ और सभी पुण्य क्षेत्र स्वयं वहीं पर आ जाते हैं। जहाँ पर पापों को हराने वाली और पुण्य देने वाली विष्णु भगवान की शुभ कथा होती है, उस देश के लोग हमेशा ही मुक्ति को पाते हैं। इसमें कोई भी संदेह नहीं है। सूर्यदेव के मेष राशि में जाने पर वैशाख महीने में जो भी मनुष्य प्रातःकाल सूर्योदय से पहले स्नान करता है और मधुसूदन भगवान की पूजा करके हरि कथा को सुनता है, वह मनुष्य सभी पापों से मुक्त होकर अंत में विष्णु भगवान के परम पद को पाता है। और जो मूर्ख बांची जाती हुई कथा को छोड़कर अन्य कुछ कार्य करता है, वह मनुष्य रौरव नाम के नरक को प्राप्त करता है और पिशाच योनि में जाता है।
ये थी आज की कथा। इससे आगे की कथा आप सुनेंगे कल के अध्याय में। आपसे एक निवेदन है, यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, वीडियो को लाइक करें और वीडियो को शेयर करें। आपका दिन शुभ और मंगलमय हो। राधे राधे।